हाय फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से Oxy-Acetylene gas welding के कुछ इम्पोर्टेंट हैंड टूल्स के बारे में बताऊंगा कि कौन-कौन से गैस वेल्डिंग के लिए हैंड टूल्स यूज़ किए जाते हैं। और ये काफ़ी इम्पोर्टेंट होता है, इंजीनियरिंग ड्राइंग में भी इसका क्वेश्चन आता है कि फ्री हैंड स्केच बनाना होता है हैंड टूल्स का, तो इसको जानना हमें बहुत ज़रूरी है। साथ ही साथ जानने के साथ साथ हमें देखना भी ज़रूरी है कि वो दिखने में दिखता कैसा है। तो आप लोग देख लीजिए जल्दी जल्दी कि सबसे पहला जो हैंड टूल्स है वो डबल एंडेड स्पैनर है, फिर सिलेंडर की है, फिर स्पार्क लाइटर है, टिप क्लीनर है, चिपिंग हैमर है, कार्बन स्टील वायर ब्रश है और टंग है दोस्तों। यानी कि सात वेल्डिंग हैंड टूल्स है दोस्तों। अब चलिए एक एक करके हम लोग देख लेते हैं, तो आइए देखते हैं। सबसे पहले क्या है दोस्तों, डबल एंडेड स्पैनर। ये देखिए, ये है double ended spanner. Double ended spanner दोस्तों अलग अलग डिफरेंट रेंज में आता है। जैसे अभी हमारे पास जो स्पैनर है इसका जो साइज है 28, 25 है। देखिए यहाँ पे 25 लिखा हुआ है और यहाँ पे 28 लिखा हुआ है दोस्तों। इस स्पैनर का यूज़ जब हम लोग सिलेंडर में, देखिए इस, इस स्पैनर का यूज़ कहाँ करते हैं, जैसे देखिए सिलेंडर में जब हम लोग रेगुलेटर को माउंट करते हैं या फिर उस सिलेंडर फिट करते हैं तो उस स्थिति में जो 28 है वो लगता है। देखिए इसी से हम लोग ओपन या फिर क्लोज, मतलब इसको खोलते हैं या फिर टाइट करते हैं दोस्तों। तो ये डबल एंडेड स्पैनर बहुत ही इंपॉर्टेंट हैंड टूल्स है और इसका यूज़ हम लोग जो रेगुलेटर है उसको सेट करने में करते हैं दोस्तों। इस यहाँ पे भी एक आपको hand tool double ended spanner दिख रहा है, इसका जो साइज़ है 18 है, देख लीजिए 18 और 19। तो इसका यूज़ भी हम लोग फ्लैशबैक अरेस्टर या फिर अदर हाउस पाइप के कनेक्शन में इसका यूज़ करते हैं दोस्तों। दूसरा जो हैंड टूल्स है वो है सिलेंडर की। सिलेंडर की ये है दोस्तों, देखिए सिलेंडर की। तो सिलेंडर की इसका यूज़ हम लोग क्या करते हैं कि गैस सिलेंडर के जो वाल्व्स हैं उसको ओपन और क्लोज़ करने के लिए करते हैं। देखिए ये वाल्व है, ये वाल्व है, इसको ओपन और ओपन और क्लोज़ करने के लिए हम लोग इसका यूज़ करते हैं। तो ये है सिलेंडर की, इसको ऐसे ऐसे करके हम लोग ओपन और क्लोज कर लेते हैं। ठीक है दोस्तों। तो दूसरा हैंड टूल्स आप लोग पता चल गया। थर्ड हैंड टूल्स है स्पार्क लाइटर। ये देखिए स्पार्क लाइटर है, आप लोग पता है कि इसका यूज़ हम लोग कब करते हैं, इसका यूज़ हम लोग मिक्स्ड गैस के को इग्नाइट करने के लिए करते हैं दोस्तों। तो ये मैं आप लोग पहले वीडियो में बताया हूँ कि इसका यूज़ हम लोग मिक्स्ड गैस को इग्नाइट करने के लिए करते हैं दोस्तों। ठीक है, तो ये हो गया। फोर्थ नंबर है टिप क्लीनर। ये देखिए ये टिप क्लीनर है दोस्तों।
इसका यूज़ हम लोग जब हमारे ब्लो पाइप के नोज़ल में कुछ कचरा फंस जाता है या फिर स्पेटर्स अंदर घुस जाता है तो उस स्थिति में हम लोग क्या करते हैं कि इसी की सहायता से हम लोग क्लीन करते हैं उसके इंटरनल डायमीटर को दोस्तों, ठीक है, नोज़ल को। तो ये हो गया। नेक्स्ट है चिपिंग हैमर दोस्तों, ये है चिपिंग हैमर। अब क्या होता है दोस्तों, जैसे हम लोग वेल्डिंग करते हैं तो वेल्डिंग करते हैं तो क्या होता है कि कभी-कभी उसके ऊपर ऑक्साइड्स जम जाता है, तो उसको हटाने के लिए, ऑक्साइड्स को हटाने के लिए हम लोग चिपिंग हैमर का यूज़ करते हैं। और ये इस तरह का दिखता है दोस्तों, ये देखिए चिपिंग हैमर है ये। नेक्स्ट है carbon wire, carbon steel wire brush, ये है कार्बन स्टील वायर ब्रश। देखिए अब ये क्या काम करता है कि जो जॉब होता है, वर्कपीस होता है, उसके ऊपर जो रस्ट लगा होता है या फिर ऑक्साइड फिल्म होती है, उसको हटाने के लिए हम लोग इसका यूज़ करते हैं। और इसको ऐसे ब्रशिंग करके हम लोग क्या करते हैं कि वर्कपीस को साफ़ करते हैं, उसके बाद ही वेल्डिंग करते हैं। तो ये क्लीन करता है, उसके ऊपर से ऑक्साइड हटाता है या फिर उसके ऊपर कोरोजन लगा है या जंक लग गया है, रस्ट लग गया है, उसके ऊपर डस्ट है या फिर उसके ऊपर पेंट वगैरह है, तो इससे हम लोग आसानी से रिमूव कर देते हैं और रिमूव करने के बाद ही वेल्डिंग करते हैं दोस्तों, ठीक है। तो ये कार्बन स्टील वायर ब्रश है दोस्तों। लास्ट में जो आपको दिख रहा होगा वो टंग है, ये टंग है। इसका यूज़ हम लोग हॉट जॉब को पकड़ने के लिए करते हैं, क्योंकि आप लोगों को पता है कि जब भी हम लोग वेल्डिंग करते हैं तो जॉब हम गर्म हो जाता है, तो उसको हम लोग ऐसे नहीं पकड़ सकते, है ना। तो उसको पकड़ने के लिए, पकड़ के एक one place to another place move करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इस टंग का यूज़ करते हैं और ऐसे पकड़ के उसको हम लोग अपना एक जगह से दूसरी जगह मूव करते हैं दोस्तों। तो ठीक, तो आप लोग को शायद समझ में आ गया होगा हैंड टूल्स। बाकी अगर कोई बोलता है कि बॉल पिन हैमर भी हैंड टूल्स है, फाइल भी हैंड टूल्स है, या फिर अदर जो ट्राई स्क्वायर भी हैंड टूल्स है, तो है दोस्तों वो भी हैंड टूल्स है, लेकिन वो जनरली कॉमन हैंड टूल्स है। वो फिटर में भी यूज़ होता है, वेल्डर में भी यूज़ होता है, टर्नर में भी यूज़ होता है, प्लम्बर में भी यूज़ होता है, मशीनिस्ट में भी यूज़ होता है, डीजल मैकेनिक में भी यूज़ होता है। तो वो एक कॉमन हैंड टूल्स है, वो सब में यूज़ होता है। इसलिए मैं आप लोगों को इसके अंदर उसको इंक्लूड नहीं किया, क्योंकि मैं proper Oxy-Acetylene gas welding के हैंड टूल्स के बारे में बात कर रहा हूँ दोस्तों। तो इसीलिए आप लोग से कोई अगर गैस वेल्डिंग के हैंड टूल्स के बारे में पूछता है तो आप लोग इसी को बताएंगे जो मैं अभी आप लोग बताया। और इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, धन्यवाद।